Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जो हमारी SSC MTS exam की 2023 की सीरीज चल रही है उसको 24 पार्ट आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे, जिसमें most expected most repeated questions को हम कवर करेंगे। अगर आपने पुराने पार्ट्स को मिस कर दिया है तो सेपरेट Playlist है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां पे जाके सारे पार्ट्स को एक ही जगह कवर कर सकते हैं। ये जो क्वेश्चंस होंगे एग्जाम बेस्ड क्वेश्चंस हैं, जिस टाइप के क्वेश्चन जिस पैटर्न पे आपके SSC MTS के एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसी टाइप के क्वेश्चंस आज आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज के हमारे पहले क्वेश्चन से। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, which of the following sequence is correct with respect to the Delhi dynasty. तो निम्नलिखित में से कौन सा क्रम दिल्ली राजवंश के संबंध में सही है? तो आपको सीक्वेंस वाइज यहाँ पे जो है जो दिल्ली सल्तनत थी उसके जो डायनेस्टीज हैं उनको अरेंज करना है। तो इसमें जो हमारे गिवन ऑप्शंस में है उनमें से हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा fourth option, Mamluk dynasty, Khilji dynasty और तुगलक डायनेस्टी। अगर दिल्ली सल्तनत की यहाँ पे बात करें तो दिल्ली सल्तनत का टाइम पीरियड रहता है 1206 से लेकर 1526 तक, जिसमें हमारी पांच डायनेस्टीज रहेंगी, जिसमें पहली है ममलुक डायनेस्टी जो कि 1206 में स्टैब्लिश हुई थी और 1290 तक इन्होंने शासन किया। ममलुक डायनेस्टी को स्लेव डायनेस्टी और इल्बरी डायनेस्टी के नाम से भी जाना जाता है। एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि ममलुक डायनेस्टी के फाउंडर का क्या नाम है, तो उसमें आपका करेक्ट आंसर कुतुबुद्दीन ऐबक हो जाएगा। इन्होंने फाउंड किया था ममलुक डायनेस्टी को। फिर खिलजी डायनेस्टी आती है आपकी, जो कि 1290 से लेके 1320 तक की रहेगी और इसके फाउंडर थे जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। फिर तुगलक डायनेस्टी आई आपकी 1320 से 1414 तक, जिसके जो अगर आपसे पूछा जाए कि इनके फाउंडर कौन है, तुगलक डायनेस्टी को किसने फाउंड किया था, तो ग्यासुद्दीन तुगलक के द्वारा फाउंड किया गया था आपका तुगलक डायनेस्टी को। फिर इसके बाद आती है आपकी सैयद डायनेस्टी जो कि 1414 से लेके 1451 तक आपकी रहेगी और इसकी अगर आपसे फाउंडर पूछा जाए तो सैयद खिर्ज खान क्या रहेंगे, आपके फाउंडर हो जाएंगे। जो लास्ट डायनेस्टी थी दिल्ली सल्तनत की वो थी आपकी लोधी डायनेस्टी जो कि 1451 में आपकी स्टार्ट हुई, 1526 तक चली। इसके फाउंडर थे बहलोल लोधी और 1526 में लोधी डायनेस्टी के साथ ही आपकी दिल्ली सल्तनत जो थी वो खत्म हो गई थी, एंड हो गई थी, जिसके लास्ट रूलर थे आपके इब्राहिम लोधी। जो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत हुआ था 1526 में, उसमें आपकी दिल्ली सल्तनत जो थी वो समाप्त हो गई थी, खत्म हो गई थी। तो ये आपको ध्यान रखना है एग्जाम के लिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके ये हो जाएंगे। अगर आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाए कि दिल्ली सल्तनत की कौन सी डायनेस्टी है जिन्होंने सबसे ज्यादा टाइम के लिए रूल किया है, तो उसमें आपका करेक्ट आंसर तुगलक डायनेस्टी रहेगा। तुगलक डायनेस्टी जो है इन्होंने 96 इयर्स के लिए टोटल रूल किया है। 96 नहीं 94 इयर्स, 94 हो जाएगा, 1320 से लेके 1414 तक रहेगा, तो 94 इयर्स के लिए इन्होंने रूल किया है। तो तुगलक डायनेस्टी आपको नाम याद रखना है। अगला क्वेश्चन जो है वो हमारा, उसको देखते हैं हम।
Ravi Kirti was the court poet of which of the following dynasty ruler? तो रवि कीर्ति निम्नलिखित में से किस वंश के शासक के दरबारी कवि थे? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर चालुक्य हो जाएगा। चालुक्य डायनेस्टी के रूलर रहेंगे जिनके कोर्ट पोएट थे आपके रवि कीर्ति। अगर नाम पूछा जाए कि किस, किसके थे तो पुलकेशी सेकंड, पुलकेशी सेकंड जो रूलर थे चालुक्य डायनेस्टी के, उनके कोर्ट पोएट थे आपके रवि कीर्ति। अब यहाँ पे कोर्ट पोएट्स की बात करी गई है तो कोर्ट पोएट्स को देख लेते हैं। बाना भट्ट जिनके द्वारा जो हर्षवर्धन रहेंगे इनके कोर्ट पोएट हैं ये, और इनके द्वारा जो बायोग्राफी है हर्षवर्धन की, हर्ष चरित्र, उसको भी लिखा गया है। कालिदास कोर्ट पोएट थे आपके विक्रमादित्य के, चंद बरदई थे पृथ्वीराज चौहान के, भावभूति किंग रहेंगे आपके वशोमर्मन जो कि आपके कन्नौज के थे। श्री पोना रहेंगे राष्ट्रकूटा डायनेस्टी के जो किंग थे कृष्णा थर्ड के कोर्ट पोएट। अमीर खुसरो अलाउद्दीन खिलजी के थे, और ये साथ ही साथ लिंक इनका रहता है सात रूलर से दिल्ली सल्तनत के। परम आनंद रहेंगे शिवाजी के कोर्ट पोएट थे। राघवंका आपके होयसल किंग जो थे उनके डायनेस्टी के रूलर्स थे, उनकी डायनेस्टी के कोर्ट पोएट थे। रवि कीर्ति आपके पुलकेशी सेकंड के। फिर आपके आ जाते हैं जयम कुंडकर जो कि आपके कुलोतुंगा जो चोला वन थे, चोला डायनेस्टी के रूलर, उनके कोर्ट पोएट थे। तिरुमल्लियर आपके किंग रहेंगे वोदियार, उनके कोर्ट पोएट थे। तो यहाँ पे हमने कोर्ट पोएट्स को कवर किया है जो कि आपके एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। On which day is constitution day celebrated every year in India? तो भारत में प्रत्येक वर्ष किस दिन संविधान दिवस मनाया जाता है? तो ये हमारा 26 नवंबर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगर बात करी जाए जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसको हमने अडॉप्ट किया था 26 नवंबर 1949 को और ये इफेक्ट में आया था 26 जनवरी 1950 को। सुप्रीम कोर्ट जो है इंडिया का, इसको अडॉप्ट किया गया, स्टैब्लिश किया गया 26 जनवरी 1950 को। पार्लियामेंट को स्टैब्लिश किया गया 26 जनवरी 1950 को। लोकसभा को 17 अप्रैल 1952 को, राज्यसभा को 3 अप्रैल 1952 को। नेशनल एंथम जो है इंडिया की जनगणमन, इसको सबसे पहले जो इसको पहले अडॉप्ट जो किया गया वो 24 जनवरी 1950 को किया गया और सबसे पहले गाया गया था 27 दिसंबर 1911 में। नेशनल सॉन्ग है इंडिया का वंदे मातरम, इसको अडॉप्ट किया गया था 24 जनवरी 1950 को। प्रियम्बल को अडॉप्ट किया गया 26 नवंबर 1949 को और इफेक्ट में आया था आपका 26 जनवरी 1950 को। तो ये कुछ अडॉप्टेंस अडॉप्शंस है हमारी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से, इंडिया से रिलेटेड, जो कि आपको ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा।
अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि सिर्फ 79 रुपीस में एक ई बुक आपको प्रोवाइड कराई जा रही है जिसमें कुछ STATIC GK के टॉपिक्स हैं और कुछ हमारे करंट अफेयर 2022 के टॉपिक्स हैं। ये टोटल 19 टॉपिक्स हैं जिनसे एग्जाम्स में क्वेश्चंस बार-बार रिपीट होते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस ई बुक को बाय कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद अगर आपको फाइल डाउनलोडिंग में कुछ भी इशू आता है तो नीचे हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पे हमको डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, when did the Sarkaria commission submit its reports? तो सरकारिया आयोग ने अपनी रिपोर्ट कब प्रस्तुत की थी? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर 1988 हो जाएगा। इसमें काफी सारे लोग 1983 में भी कंफ्यूज हो जाते हैं। तो अगर 1983 की बात करा जाए तो सेटअप किया गया था सरकारिया कमीशन को 1983 में, जिसके हेड कौन है? तो जस्टिस रंजित सिंह सरकारिया हेड थे आपके सरकारिया कमीशन के। सरकारिया कमीशन का एम क्या था? तो examine the central state relation on various portfolios and suggest changes within the framework of constitution of India. तो ये क्या था, एम था सरकारिया कमीशन का। अदर मेंबर्स कौन कौन से, कौन कौन थे? तो बी शिवराम थे जो कि कैबिनेट सेक्रेटरी थे, एस आर सेन जो कि फॉर्मर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे आई आई बी आर डी के, राम सुब्रमण्यम जो कि मेंबर सेक्रेटरी थे आपके। तो ये आपके टोटल इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रहेंगे सरकारिया कमीशन से। Which college was established in Banaras in 1791? तो 1791 में बनारस में किस कॉलेज की स्थापना हुई थी? तो ये आपका रहेगा हिंदू कॉलेज, जिसको BHU Banaras Hindu university के नाम से जाना जाता है। काफी ज्यादा फेमस यूनिवर्सिटी आपकी रहेगी इंडिया की। तो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जो है उसको 1791 में स्टैब्लिश किया गया था। The type of forest located in mid longitudinal coastal region is dash. तो मध्य अक्षांशीय तटीय क्षेत्र में स्थित वनों का प्रकार डैश है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा टेम्परेट एवरग्रीन फॉरेस्ट। तो टेम्परेट एवरग्रीन फॉरेस्ट कौन से फॉरेस्ट होते हैं? तो ये एक टाइप रहेगा फॉरेस्ट का जो कि मिड लैटिट्यूडनल कोस्टल रीजन में आपके लोकेटेड होते हैं। Who among the following won the first silver medal for India in Olympic Games after independence? तो निम्नलिखित में से किसने स्वतंत्रता के बाद ओलंपिक खेलों में भारत के लिए पहला रजत पदक जीता? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर आर एस राठौर हो जाएगा। आर एस राठौर ने सिल्वर मेडल भारत को दिलाया था। यहाँ पे जो हमारा इंडिपेंडेंस के बाद 1947 के बाद जो हमारे जितने भी हमारे ओलंपिक गेम्स हुए हैं जिसमें इंडिया ने मेडल दिलाए हैं उनको यहाँ पे हम कवर करेंगे।
तो पहला रहेगा हमारा 1952 का, जो कि हेलसिंकी में हुआ था, जिसमें केडी जाधव ने रेसलिंग की फील्ड में भारत को ब्रॉन्ज दिलाया था। फिर 1996 में एटलांटिस में एटलांटा में हुआ था, जिसमें लिएंडर पेस ने टेनिस में ब्रॉन्ज दिलाया था भारत को। 2000 में सिडनी में ओलंपिक हुआ था, उसमें कर्णम मलेश्वरी ने वेट लिफ्टिंग में भारत को ब्रॉन्ज दिलाया था। और ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत ही ज्यादा आपका पूछा जाता है। पहली महिला हो जाएंगी जिन्होंने भारत को ओलंपिक मेडल दिलाया है। फिर अगले ही अगला जो हुआ था 2004 में एथेंस में, उसमें आर एस राठौड़ ने भारत को शूटिंग में पहला सिल्वर दिला दिया। फिर 2008 में बीजिंग में हुआ आपका, जिसमें अभिनव बिंद्रा ने शूटिंग में भारत को पहला गोल्ड दिलाया। सुशील कुमार ने रेसलिंग की फील्ड में ब्रॉन्ज दिलाया। विजेंद्र कुमार ने बॉक्सिंग की फील्ड में ब्रॉन्ज दिलाया था। 2012 में जो लंदन में हुआ था, उसमें विजय कुमार ने शूटिंग में भारत को सिल्वर दिलाया, सुशील कुमार ने रेसलिंग में सिल्वर दिलाया, मैरी कॉम ने बॉक्सिंग में ब्रॉन्ज, साइना नेहवाल ने बैडमिंटन में ब्रॉन्ज, गंगा नारंग ने शूटिंग में ब्रॉन्ज और योगेश्वर दत्त ने रेसलिंग में भारत को ब्रॉन्ज दिलाया। ये सभी क्वेश्चन ओलंपिक के मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम्स के लिए रहेंगे। 2016 में रियो डी जेनेरो हुआ, उसमें साक्षी मलिक ने और पीवी सिंधु ने, दोनों ने, एक ने रेसलिंग में और एक ने बैडमिंटन में भारत को ब्रॉन्ज और सिल्वर दिलाया है। फिर 2020 टोक्यो ओलंपिक जो रिसेंट का रहेगा, एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 100% क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो इसमें नीरज चोपड़ा ने जेवलिन थ्रो में भारत को गोल्ड दिलाया, जो कि इंडिया का सेकंड गोल्ड रहेगा सिंगल में। सिल्वर दिलाया गया मीराबाई चनू के द्वारा वेट लिफ्टिंग में और रवि कुमार दहिया के द्वारा रेसलिंग में। फिर ब्रॉन्ज दिलाया गया, टोटल पांच रहेंगे, टोटल हमारे चार ब्रॉन्ज रहेंगे, जिसमें पीवी सिंधु, बजरंग पूनिया, लवलीना बोरगोहेन और इंडिया की हॉकी टीम, ये चार हमारे रहेंगे ब्रॉन्ज मेडल, दो सिल्वर मेडल और एक हमारा गोल्ड रहेगा 2020 का टोक्यो ओलंपिक का। अगला क्वेश्चन है हमारा, burning of coal is an example of. तो कोयले का जलना डैश का एक उदाहरण है। तो ये हमारा होता है कॉम्बिनेशन रिएक्शन। कॉम्बिनेशन रिएक्शन होता है एक बर्निंग ऑफ कोल, जो कोयला होता है उसको जलाने में एक कॉम्बिनेशन होता है रिएक्शन का। Who among the following is the present chairman of Securities and Exchange Board of India? तो निम्नलिखित में से कौन भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड के वर्तमान अध्यक्ष हैं? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर माधवी पुरी बुच हो जाएगा। अब यहाँ पे प्रेजेंट टाइम में जो हेड्स हैं उनकी बात करी गई है, तो कुछ हेड्स की बात करेंगे। तो fifteenth finance commission of India के चेयरमैन हैं N K Singh, Reserve Bank of India के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, सेबी जो हमारा क्वेश्चन था माधवी पुरी बुच रहेंगी, आईआरडीएआई के चेयरमैन हैं देवाशीष पांडा, सेवेंथ पे कमीशन के चेयरमैन रहेंगे अशोक कुमार माथुर, सिडबी के चेयरमैन हैं शिव, शिव सुब्रमण्यम रामन, कंपनी लॉ बोर्ड के चेयरमैन महेश कुमार मित्तल हैं। एमडी और चेयरमैन हैं EXIM bank, export import bank के Harsh Bhupendra Bhandari. National housing bank के सीईओ और एमडी हैं सरादा कुमार होता। नाबार्ड के चेयरमैन हैं सुचिंद्र मिश्रा। सीईओ और एमडी रहेंगे आपके इंडस्ट्रियल फाइनेंस कॉरपोरेशन के Manoj Mittal. National stock exchange के चेयरमैन हैं Girish Chandra Chaturvedi. Bombay stock exchange के चेयरमैन हैं एस एस मुंद्रा। तो ये हमारे कुछ प्रेजेंट टाइम के हेड्स हमारे हो जाएंगे। अब यहाँ पे हमारा एक क्विज का क्वेश्चन है जिसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। तो हमने अभी पीछे ही कवर किया था कि Ravi Kirti was the court poet of which of the following dynasty ruler. तो रवि कीर्ति निम्नलिखित में से किस वंश के शासक के दरबारी कवि थे? तो गिवन ऑप्शंस में से आपकी जो डायनेस्टी है आप उस, आपको उसका नाम बताना है, साथ ही साथ जो रूलर रहेगा उसका नाम भी आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है। तो आपको रूलर और डायनेस्टी दोनों के नेम जो है वो कमेंट बॉक्स में टाइप करने हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इसी तरीके से डेली आपको वीडियोस मिल रही हैं हमारे चैनल पे आपके SSC MTS exam के लिए, जो कि आपके एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगी। अगर आपको किसी भी और सेपरेट टॉपिक की वीडियो चाहिए तो आप उसको कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। वन में से डेली आपको सिक्स पी एम पे या फिर मॉर्निंग इलेवन ए एम पे आपको टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस मिलेंगी हमारे चैनल पे। सारे टॉपिक्स जितने भी रहेंगे सबको हम कवर करते हुए चलेंगे हमारे चैनल पे। बाकी हमारी एक Playlist है ALL STATIC GK topic के नाम से, उसमें आपको ज़्यादातर टॉपिक ऑलरेडी प्रोवाइडेड है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।